नमस्ते दोस्तों, आज जो video आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो है Banglar Bhumi में आप लोग कैसे पर्चा अपडेट कर सकते हो। तो चलो video को स्टार्ट करते हैं।
पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, उसके बाद सर्च बटन पर लिखना है Banglar Bhumi, ठीक है। Banglar Bhumi लिख के सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, वहाँ पर Banglar Bhumi पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इंतज़ार करना है, उसके बाद इस तरह का पॉपअप शो होगा, ठीक है। पॉपअप शो होने के बाद सिटीजन सर्विस पर क्लिक करना है। सिटीजन सर्विस पर क्लिक करते ही इस तरह का इंटरफेस शो होगा। उसके बाद सेकेंड जो ऑप्शन है सर्विस डिलीवरी, वहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद ROR request पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यूज़र आईडी पासवर्ड वहाँ पर फिल कर देना है। फिल करने के बाद जो कैप्चर कोड वहाँ पर शो हो रहा है वो कैप्चर कोड वहाँ पर फिल कर देना है। फिल करने के बाद लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है।
क्लिक करते ही इस तरह का इंटरफेस शो होगा। वहाँ पर क्रॉस चिन्ह पर कर्सर क्लिक करके क्रॉस चिन्ह हटा देना है। उसके बाद वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद ब्लॉक सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मौजा सिलेक्ट कर लेना है। मौजा आप कहाँ पर देख पाओगे, आपको जो पर्चा है उस पर्चा पर आपको मौजा देखने मिलेगा। उसके बाद खतियान नंबर वहाँ पर फिल करना है। उसके बाद जिस आदमी का पर्चा उस आदमी का फर्स्ट नेम वहाँ पर फिल करना है। फर्स्ट नेम फिल करने के बाद उस आदमी का लास्ट नेम वहाँ पर फिल करना है। लास्ट नेम फिल करने के बाद उस आदमी का फादर है तो फादर, नहीं तो हस्बैंड है तो हस्बैंड नेम वहाँ पर फिल करना है। फिल करने के बाद उस आदमी का एड्रेस वहाँ पर पूरा फिल कर देना है। जो भी है village, post, district, police station, pin code जो भी है वहाँ पर पूरा फिल कर देना है। फिल करने के बाद जो कैप्चर कोड वहाँ पर दिखा रहा है उस कैप्चर कोड वहाँ पर फिल करके कैलकुलेट फी ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद
इस तरह का इंटरफेस शो होगा। वहाँ पर application number, I mean R O R number, name of page, processing fees देखने मिलेगा। कैसे पेमेंट करोगे वो भी वहाँ पर देखने मिलेगा। उसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करके इस तरह का इंटरफेस शो होगा। क्रॉस चिन्ह पर क्लिक करके क्रॉस चिन्ह काट देना है। उसके बाद कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह का इंटरफेस आपको देखने मिलेगा, ठीक है। उसके बाद कॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद चेक बॉक्स पर टिक चिन्ह लगाओगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करते ही पेमेंट मेथड आपको चूज़ करना है, ऑनलाइन पेमेंट। उसके बाद जो भी बैंक से आप पेमेंट करना चाहते हो उस बैंक वहाँ पर देखने मिलेगा। मैंने स्टेट बैंक से पेमेंट करना चाहती हूँ, इसीलिए स्टेट बैंक चूज़ करके नेक्स्ट कर दिया। उसके बाद इस तरह का पॉपअप शो होगा, वहाँ पर ओके करना है। ओके करने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा। स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद पे नाउ ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद थोड़ी देर इंतज़ार करना है। उसके बाद आपको जो नेट बैंकिंग का यूज़र आईडी है वहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद नेट बैंकिंग का जो जनरल पासवर्ड होता है, दो टाइप का पासवर्ड होता है, जनरल और हाई सिक्योरिटी। आपको जनरल पासवर्ड वहाँ पर फिल कर देना है। फिल करने के बाद लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने मिलेगा। स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद कन्फर्म ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा। स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसके बाद आपको मोबाइल में एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद कन्फर्म ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करते ही थोड़ी देर इंतज़ार करना है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पर दिखा रहा है डाउनलोड इन पीडीएफ। आप जो बीस रुपया पेमेंट कर रहे हो उस बीस रुपया का चालान वहाँ पर डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है। उसके बाद थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा। वहाँ पर आप व्यू चालान, डाउनलोड चालान देखने को मिलेगा। वहाँ पर डाउनलोड चालान पर क्लिक करके चालान को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद डाउनलोड चालान पर क्लिक करके इस तरह का इंटरफेस शो होगा। वहाँ पर आपको
G R I P S payment I D, G R N number, R O R number देखने मिल जाएगा। उस G R N number, R O R number से आप नया अपडेट पर्चा आप डाउनलोड कर सकते हो। कैसे डाउनलोड कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा ज़रूर।
मैं आशा करती हूँ इस video आप लोगों को बहुत पसंद आई है। पसंद आई तो LIKE करना, COMMENT करके जरूर बताना video कैसा लगा और दोस्तों के साथ शेयर करना। और इस तरह का इंफॉर्मेटिव video पाने के लिए चैनल को जरूर SUBSCRIBE करके रख देना। नेक्स्ट video में आप लोगों के साथ जरूर मुलाकात होगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।